Holi का मौका हो और कोई मीठा ना बने, ऐसा तो हो ही नहीं सकता। आज झटपट बनाते हैं thandai kalakand. बहुत ही स्वादिष्ट बनकर तैयार होता है और बहुत ही मज़ेदार लगता है खाने में। इसके लिए सबसे पहले हम लेंगे डेढ़ लीटर full cream दूध। इसे हम एक बार बॉईल कर लेंगे और इसे उसके बाद हम ठंडा होने के लिए साइड रख देंगे। अब मैंने यहाँ पर लिया है एक नींबू, जिसका मैंने रस निकाल लिया है और उसमें साथ में मिलाया है एक कप पानी। नींबू और पानी के मिक्सचर को हमें थोड़ा-थोड़ा करके इस दूध में मिलाते जाना है ताकि हमारा पनीर बहुत ही अच्छा सा बनके तैयार हो। अब जैसे ही हमारा दूध में से पनीर अलग होने लगेगा, इसका सारा पानी हम एक कपड़े में छान कर अलग कर देंगे और इसे एक साफ़ पानी से एक बार धो लेंगे ताकि हमारा जो सारा खट्टापन है नींबू का वो निकल जाए। और इसे अच्छी तरह से स्क्वीज़ करके हम एक साइड रख लेंगे। थोड़ी देर रखने के बाद हमें इसे एक प्लेट में निकालना है और इसे बहुत ही अच्छी तरह से हमें मैश कर लेना है ताकि इसमें कोई भी दाना न रहे। अब हम फिर से यहाँ पर आधा लीटर दूध लेंगे, उसे हमें अच्छी तरह से बॉईल करना है और उसे तब तक पकाना है जब तक कि बहुत ही अच्छा सा क्रीमी टेक्सचर ना आ जाए। अब हमने यहाँ पर लिया है thandai powder. 3 tbsp हम इसमें thandai powder मिलाएंगे और 2 tbsp हमने Sugar मिलाई है। Thandai powder में भी Sugar होती है, इसलिए हमने यहाँ पे Sugar कम यूज़ की है। और इसे अच्छी तरह से जब तक हमारी दोनों चीज़ें मिक्स ना हो जाए हमें इसे मिक्स करना है। जैसे ही हमारी Sugar मेल्ट हो जाएगी, हमने जो अपना पनीर मैश करके रखा हुआ है वो भी हम इसमें मिक्स कर देते हैं। 3 से 4 मिनट के लिए इस मिक्सचर को कुक कीजिए। कुक होने के बाद हमें इसे एक बाउल में ट्रांसफ़र करना है और इसे बहुत ही अच्छी तरह से प्रेस करते हुए हमें सेट कर देना है। थोड़े से पिस्ता से इसे गार्निश करें और इसे हमें ढक कर 2 घंटे के लिए फ्रिज में रख देना है ताकि ये अच्छी तरह से सेट हो जाए। तो आज ही इस बहुत ही क्विक और इजी रेसिपी को ट्राई करें और Holi के मौके पर इसे सर्व करें और इसके बहुत ही डिलीशियस स्वाद को एंजॉय करें। Thank you for watching. Take care. Bye bye.